तो मेरा तो एक ही लक्ष्य है कि पूरे हिंदुस्तान का एक एक व्यक्ति हिंदुस्तानी बन जाए। और दुनिया में आज भारत का डंका बज रहा है कि हिंदुस्तान का हर व्यक्ति हिंदुस्तानी बन जाए। आज का समय ये कहता है कि आप ये सब चीजें छोड़ दो, आप हिंदुस्तानी बन जाओ।
सनी देओल की गदर टू मूवी को लेकर दिनेश लाल यादव का आया बहुत ही जबरदस्त रिएक्शन। तो जी हां दोस्तों, आपको बता दूं कि सनी देओल की मूवी बहुत ही जबरदस्त पॉपुलर जा रही है। और आपको बता दूं कि गदर टू मूवी का ट्रेलर इतना ज्यादा ब्लॉकबस्टर क्यों जा रहा है, क्योंकि सनी देओल ने अपनी फिल्म गदर वन जब रिलीज किया था तभी गदर वन ने ही इतना लोगों का प्यार बटोरा कि लोगों ने गदर टू बनाने के लिए सनी पाजी को मजबूर कर दिया। तो जी हाँ, सनी देओल ने तकरीबन बाईस साल बाद अपनी फिल्म गदर टू लेकर आई और इसीलिए गदर टू फिल्म ने पूरे वर्ल्ड में नंबर वन रैंक पर जाने की तादार पर है। तो जी हाँ, इसी को देख दिनेश लाल यादव ने जताया अपना बहुत ही प्यारा सा रिएक्शन। तो आपको बता दूं कि बॉलीवुड इंडस्ट्री की अपकमिंग फिल्म गदर टू को लेकर सभी बड़े से बड़े एक्टर्स बहुत ही एक्साइटेड हैं। तो दोस्तों आपको बता दूं कि सनी देओल की गदर टू मूवी को लेकर दिनेश लाल यादव ने क्या बोले, तो उससे पहले थोड़ा सा मैं आपको गदर मूवी को लेकर सनी देओल की मेहनत के बारे में बता दें। तो जी हाँ, आपको बता दूं कि सनी देओल ने अपने फिल्म गदर को लेकर बहुत ही ज्यादा मेहनत की है और यहाँ तक तो इस फिल्म की प्रमोशन के लिए सनी देओल ने अभी से ही the Kapil Sharma show से लेकर इंडियन आइडल तक जाकर आ चुके हैं। तो दोस्तों सनी देओल की यह फिल्म को लेकर सभी लोग एक्साइटेड हैं, क्योंकि यह क्रेज सनी देओल की बीस से पच्चीस साल पहले देखने को मिला था, लेकिन उसके बीच सनी देओल ने ऐसा कोई भी क्रेज नहीं दिखाया था। लेकिन वहीं दो हज़ार एक वाला अंदाज से कहीं ज्यादा क्रेज दो हज़ार तेईस में और वो भी फिल्म रिलीज से पहले सनी देओल ने दिखा दिया। तो जी हाँ, उसी को देख दिनेश लाल यादव ने जताया बहुत ही जबरदस्त रिएक्शन। जी हाँ, आपको बता दूं कि दिनेश लाल यादव ने इन जैसे फिल्म का तारीफ करते हुए कहा कि इस फिल्म को लेकर बहुत ही एक्साइटेड हूं और इस फिल्म को देखने थिएटर में मैं जरूर जाऊंगा, क्योंकि यह फिल्म वर्ल्ड का ब्लॉकबस्टर फिल्म है। तो खैर दोस्तों, इस फिल्म को लेकर आपकी क्या राय है, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाएं।